एक दो तीन चार। है एक दो तीन चार। क्या हल्का क्या होता भार, ऊपर नीचे दूर पास, जमा घटा गुणा और भाग।
अरे ठहरो, जरा समझ तो ले।
C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा चार की गणित की पाठ्यपुस्तक के एक पाठ पर आधारित कार्यक्रम, टूटे पत्थर।
नमस्ते बच्चों।
नमस्ते बच्चों नमस्ते।
कैसे हो सब?
बहुत बढ़िया
भैया आज किसकी कहानी सुनेंगे?
तो अनंत बता दो या मैं बताऊँ?
हाँ आकृति बता दो।
तो बच्चों आज हम आपको सुनाएँगे अब्दू की कहानी।
अब्दू की?
हाँ।
अब्दू कौन था?
भाई अब्दू एक दुकानदार था।
दुकानदार?
हाँ वो जंगल जाकर ज़मीन पर पड़ी सूखी लकड़ियाँ इकट्ठी करता और उन्हें अपनी दुकान पर लाकर बेचता।
लेकिन उसको एक बड़ी परेशानी थी।
क्या क्या?
उसके पास भार तोलने के लिए तराजू तो था पर बाट नहीं थे।
फिर वो लकड़ियाँ कैसे तोलता था?
उसके पास एक पत्थर था।
पत्थर?
हाँ।
हम्म, पत्थर।
वो तेरह किलोग्राम का था।
तेरह
तेरह किलोग्राम।
हाँ।
वो बस तेरह किलोग्राम लकड़ी तोलता था।
हाँ बेचारा क्या करता? अब उसके पास अलग अलग भार के बाट तो थे ही नहीं।
वो तो बहुत परेशान रहता होगा।
हाँ।
हाँ हर्षिता उसके पास आखिर चारा ही क्या था? एक दिन उसकी परेशानी और भी बढ़ गई।
कैसे?
एक दिन वो पत्थर गलती से नीचे गिर गया।
हम्म फिर?
ओहो, उसके बाद उस पत्थर के तीन टुकड़े हो गए।
ओ।
<laughs> लेकिन बच्चों पता है फिर क्या हुआ? पत्थर के जो तीन टुकड़े हुए थे ना वो थे दो किलोग्राम का पाँच किलोग्राम का और छह किलोग्राम का।
अरे वाह फिर तो वो बहुत खुश हो गया होगा ना।
हाँ।
हाँ बहुत खुश हो गया था।
अब वो दो किलोग्राम पाँच किलोग्राम और छह किलोग्राम भी तोल सकता था।
हाँ हाँ बिल्कुल तोल सकता था और इसी के साथ अब्दू खुश हो गया।
हाँ लेकिन बच्चों वो सिर्फ़ दो पाँच और छह किलोग्राम ही नहीं तोल सकता था बल्कि वो अब तो इन पत्थरों की मदद से एक से लेकर तेरह किलोग्राम तक तोलने लगा था।
एक से लेकर तेरह तक?
हाँ बच्चों एक से लेकर तेरह किलोग्राम तक।
अब सोचो कैसे होता होगा ये सब।
हम्म सोचो।
हाँ सोचो सोचो। अच्छा बच्चों ये बताओ अब्दू एक किलोग्राम कैसे तोलता था जबकि उसके पास हैं दो पाँच और छह किलोग्राम के पत्थर।
तो बताओ कौन जवाब देगा इस सवाल का? हाँ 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 बताओ
मैं बताऊँ?
हाँ हाँ।
बताओ।
अब्दू तराजू में एक तरफ़ छः किलोग्राम रखेगा, एक तरफ़ पाँच किलोग्राम रखेगा और सामान रख देगा।
बिल्कुल सही वंशज ने बताया। शाबाश। वंशज की बात को मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ, ठीक है? देखो, अब्दू क्या करता था कि एक तरफ़ रखता था छह किलोग्राम का पत्थर, दूसरी तरफ़ रखा उसने पाँच किलोग्राम का पत्थर। तो जहाँ पाँच किलोग्राम का पत्थर रखा, वहाँ पर वो लकड़ियाँ रखनी शुरू करता था। अब देखता था कि वो दोनों बराबर हुए कि नहीं। तो जहाँ पाँच किलोग्राम का पत्थर रखा, वहाँ एक किलोग्राम लकड़ी रख देता था। तो इस तरह से दोनों मिलके हो गए बराबर, है ना?
कितना?
बराबर।
बराबर? तो यानी लकड़ियाँ कितने किलोग्राम हो गई?
बराबर।
एक किलोग्राम।
शाबाश, एक किलोग्राम।
और दो किलोग्राम के पत्थर से दो किलोग्राम लकड़ियाँ तोड़ेगा।
शाबाश
अब्दू पहले एक किलोग्राम लकड़ी लकड़ी तोड़ लेगा फिर दो किलोग्राम लकड़ी तोलेगा तो मिलकर हो गए तीन किलोग्राम।
शाबाश। हो जाए ऐसी बात पर ताली।
तो इन बच्चों के लिए तालियाँ। तो बच्चों अब इसके साथ ये बताओ कि अब्दू चार किलोग्राम लकड़ी कैसे तोलता था? हाँ बताओ।
मैं बताऊँ मैं बताऊँ।
ये क्या नाम है छुटकू हमारा? क्रिश बताएगा। बताओ बेटा।
अब अब्दुल एक दो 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 बार किलोग्राम तोल लेगा।
शाबाश शाबाश। अब ये कौन बताएगा कि अब्दू पाँच किलोग्राम लकड़ी कैसे तोलता था?
हम्म हम्म बताओ बताओ।
मैं बताऊँ मैं बताऊँ।
बताओ बताओ।
अब्दुल पाँच किलोग्राम के पत्थर से पाँच किलोग्राम लकड़ियाँ तोड़ लेगा।
और छह किलोग्राम के पत्थर से छह किलोग्राम लकड़ी तोड़ लेगा।
वाह वाह बिल्कुल ठीक जवाब दिया तालियाँ।
शाबाश, दोनों के लिए तालियाँ। अब ये बताओ कि अब्दू सात किलोग्राम लकड़ियाँ कैसे तोलेगा?
हम्म बताओ।
मैं बताऊँ मैं बताऊँ।
वो पाँच किलोग्राम के पत्थर से पाँच किलोग्राम लकड़ियाँ तोड़ेगा और दो किलोग्राम के पत्थर से दो किलोग्राम लकड़ियाँ तोड़ेगा तो मिलकर हो गए सात किलोग्राम।
भाई वाह।
अरे वाह, शाबाश, क्या बात है।
भाई अनंत बच्चों ने तो हमारे सवालों के बिल्कुल ठीक ठीक जवाब दे दिए।
हम्म? भाई बच्चे वैसे बहुत होशियार हो गए हैं ना?
हम्म बहुत होशियार।
अच्छा अब बच्चों, अभी ये कौन बताएगा कि अब्दू आठ किलोग्राम लकड़ियाँ कैसे तोलता था? बोलो। बोलो बोलो बोलो, कौन बताएगा?
हाँ हाँ तुम बताओ।
बताओ हर्षिता।
वो पहले पाँच किलोग्राम लकड़ी तोड़ेगा तोलेगा फिर फिर दो किलोग्राम लकड़ी तोलेगा फिर एक किलोग्राम लकड़ी तोलेगा।
हम्म? हम्म।
हो गए।
शाबाश।
दीदी वो दो दो बार दो किलोग्राम लकड़ी तोलेगा और एक बार पाँच किलोग्राम लकड़ी तोलेगा मिलके हो गई नौ किलोग्राम।
हम्म हम्म।
अरे वाह।
हाँ सही बताया।
बहुत बढ़िया।
और दो बार पाँच किलोग्राम लकड़ी तोलेगा मिलकर हो गए दस किलोग्राम।
वाह, इसने भी बिल्कुल सही जवाब दिया।
वाह क्या बात है। हाँ।
हाँ?
अब्दू पहले पाँच ग्राम के पाँच किलोग्राम के पत्थर से पाँच किलोग्राम लकड़ी तोलेगा, फिर छः किलोग्राम के पत्थर से छः किलोग्राम लकड़ी तोलेगा तो मिलकर हो गए ग्यारह किलोग्राम।
और दो बार छः छः किलोग्राम लकड़ी तोलेगा तो हो गई बारह किलोग्राम।
वाह क्या बात है।
शाबाश।
शाबाश।
सारे पत्थर को मिला के हो गई तेरह किलोग्राम।
अरे वाह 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 वाह।
तेरह किलोग्राम।
तो भाई ये तो सब बच्चों ने मिलकर बता दिया कि वो एक से तेरह किलोग्राम तक लकड़ी कैसे तोल सकता है। हाँ?
हाँ बजाओ ताली।
शाबाश। अनंत, हमने बच्चों से इतने सारे सवाल पूछे हैं और इन्होंने सही सही जवाब भी दिए, तो क्या अब एक और सवाल पूछना चाहिए?
हाँ? हम्म बिल्कुल।
हाँ?
पूछो पूछो पूछो, पूछो पूछो, हम तैयार हैं।
अरे अरे हाँ।
देखो आकृति, बच्चे जब कह रहे हैं तो फिर पूछ ही लेते हैं।
हम्म हम्म, तो आज का सवाल ये है, अब्दू इन्हीं दो, पाँच और छह किलोग्राम के पत्थरों से चौबीस, पच्चीस और छब्बीस किलोग्राम लकड़ी कैसे तोलेगा?
हाँ बच्चों, सवाल एक बार फिर जरा ध्यान से सुनिए। सवाल है कि अब्दू दो, पाँच और छह किलोग्राम के पत्थरों से चौबीस, पच्चीस और छब्बीस किलोग्राम लकड़ी कैसे तोलेगा? हम्म।
हम्म, और एक बार फिर से हो जाए तालियां। हाँ?
अच्छा बच्चों, अब हम चलते हैं, फिर मिलेंगे। तो हम चलते हैं, ठीक है ना?
नमस्ते बच्चों।
फिर मिलेंगे।
Toote Patthar, अभी आप सुन रहे थे ये कार्यक्रम। कलाकार प्रवीण शर्मा, श्वेता और बच्चे, ध्वनियांकन बटी लैंगलिंगडो, निर्माण सहयोग मयंक थपलियाल, आलेख, निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.